Hello guys, this is Uma and welcome back to my channel. आज की जो मेरी वीडियो है वो शायद आपको थोड़ा बहुत टाइटल देख के पता लग ही गया होगा कि मैं क्या वीडियो बनाने वाली हूँ। आज मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी कि विंटर सीजन में आप कौन सी मॉइस्चराइज़र्स यूज़ करेंगे। मैं हर स्किन टाइप के लिए ही मैं मॉइस्चराइज़र्स आज आपको रिकमेंड करूँगी। कुछ बॉडी लोशंस भी आपको बताऊंगी जो आप विंटर सीजन में यूज़ कर सकते हैं और ये सब मॉइस्चराइज़र्स बहुत ही इफ़ेक्टिव मॉइस्चराइज़र्स है, विंटर सीजन के लिए ही मैं बता रही हूँ। तो ज़्यादा बात नहीं करते हैं, डायरेक्टली वीडियो पे चलते हैं। Let's check the video. पहला जो मॉइस्चराइजर्स है मेरे पास वो है wow skin science की तरफ से apple cider vinegar oil free moisturizer. ये स्पेशली मैं बता रही हूँ कि oily, sensitive, normal to combination ऐसी स्किन टाइप इसे यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जिनका ड्राई स्किन है वो प्लीज़ इसे यूज़ मत कीजिए। ये स्पेशली जो मैंने बताया वही स्किन टाइप के लिए ज़्यादा अच्छा है। जो भी मैं आपको प्रोडक्ट दिखा रही हूँ वो बिल्कुल भी स्पॉन्सर्ड नहीं है, मैं खुद अपने पैसों से परचेज़ किया है। नेक्स्ट जो मैं मॉइस्चराइजर की बात करूँगी, ये मॉइस्चराइज़र नहीं है, ये एक जेल है जो कि है प्लम की तरफ से। प्लम का green tea renewed clarity night gel है। ये बेसिकली एक नाइट जेल है, बट मैं इसे 2 टाइम्स ही यूज़ करती थी ये, लेकिन ऑयली सेंसिटिव स्किन के लिए है। ये स्किन बहुत ही अच्छी तरीके से हाइड्रेटेड एंड मॉइस्चराइज रहता है। इसमें ग्लाइकोलिक एसिड है बहुत ही कम मात्रा में है, हाइलुरोनिक एसिड भी है और जो ये मात्रा बहुत ही कम है, बट स्टिल ये आपकी स्किन को बहुत ही अच्छी तरह सूथ रखेगा, एक्सफोलिएट करेगा आपकी स्किन को। थर्ड जो मॉइस्चराइजर के बारे में बात करूंगी वो है ये एलोवेरा मल्टीविटामिन एक फेस क्रीम है। इसमें विटामिन ए है, B3 है, B5 है, C and E है गाइज, ठीक है। बहुत ही लाइट वेट ये क्रीम है, बिल्कुल भी हेवी नहीं है स्किन के ऊपर। ये एनी स्किन टाइप यूज़ कर सकते हैं गाइज। अगर आपकी ड्राई स्किन हो, अगर आपकी ऑयली हो, सेंसिटिव हो, नॉर्मल हो, कॉम्बिनेशन हो, एनी स्किन टाइप इसे यूज़ कर सकते हैं। अभी प्रोडक्ट मैंने अभी आपको दिखाया है वो सारी की सारी product paraben free, silicone free, ये सब एनिमल टेस्टेड भी नहीं है। वीडियो पे जाने से पहले एक चीज़ बताना चाहती हूँ गाइज, आपको अगर मेरी चैनल अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब के बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कीजिएगा ताकि मैं जो भी न्यू वीडियोस अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन पहले आपको मिल जाए। नेक्स्ट मैं बताने वाली हूँ आपको ये प्लम का mattifying green tea moisturiser guys. ये स्पेशली ऑयली स्किन और सेंसिटिव स्किन के लिए ज़्यादा अच्छा है। ये मेरी एक्सपीरियंस में बता रही हूँ, ड्राई स्किन के लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। ये मैटिफाइंग मॉइस्चराइजर है, चिपचिपा फील होता है, अजीब सी फील होती है कि स्टिकीनेस फील होती है कि स्किन में कुछ हेवी चीज़ लगा लिया, ऐसा कुछ भी नहीं होगा, बिल्कुल भी लाइट वेट है ये मॉइस्चराइजर। मैं बताने वाली हूँ बायोटिक की लोशन के बारे में। ये है बायो सैंडलवुड लोशन। ये SPF 50 है and UVA UVB sunscreen ultra soothing face lotion guys. ये लोशन बहुत ही अच्छा लोशन है। अगर आपने कभी बायोटिक का प्रोडक्ट ट्राई नहीं किया है तो इसे एक बार ट्राई करके देख ही सकते हैं गाइस। ये बहुत ही अच्छा एक सनस्क्रीन है, बहुत लाइट वेट है। इसे specially dry skin type, combination skin, any skin type use कर सकते हैं। स्किन को बहुत ही अच्छी तरह से वेल मॉइस्चराइज रखता है एंड स्किन को काम करने में, सूथ करने में हेल्प करेगा। अगर किसी की skin acne prone and all है, स्किन बहुत ज़्यादा इरिटेट फील होती है, मुझे पता है, तो उनके लिए ये the best है। तो नेक्स्ट जो मैं क्रीम के बारे में बता रही हूँ वो है लोटस की white glow skin whitening brightening gel cream guys. जो भी आप मुझे देख रहे हो, किसी ने इसे यूज़ किया है उसको शायद इसके रिजल्ट के बारे में अच्छे से पता होगा गाइज। तो ये एक जेल क्रीम है, इसे एनी स्किन टाइप यूज़ कर सकते हैं, एनी स्किन टाइप। अगर आपकी स्किन सुपर ड्राई है तो उसके लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है, वो इसके ऊपर लोशन मॉइस्चराइजर ट्राई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपकी स्किन ऑयली, कॉम्बिनेशन, नॉर्मल ऐसा है तो आप इसे प्लीज़ यूज़ कीजिए। बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइज़र है, क्रीम नहीं है, जेल लाइक है। इसकी क्रीम लाइट वेट है, बहुत ही जल्दी स्किन में एब्जॉर्ब हो जाएगा। Clinique moisture surge के बारे में ये मैंने परचेस किया था, हो गया है 2-3 मंथ ऐसा कुछ हो गया है, जिसे मैंने यूज़ भी कर लिया है, शायद आप देख सकते हैं। तो ये बहुत ही कॉस्टली आता है मार्केट में, शायद नायका में आपको ये मिल जाएगा। इसकी सब्सटीट्यूट के बारे में भी आपके साथ बात करूंगी, अगर कोई इसे अफोर्ड कर सकता है तो ये the best moisturizer है। आप अगर अप्लाई करोगे ना, आप जस्ट 1 मिनट के बाद अपनी स्किन को देखोगे, बहुत ही अच्छी हो जाती है स्किन, स्किन की टेक्सचर अच्छी हो जाती है, स्मूथ हो जाता है। ये बहुत ही अच्छे से स्किन को एक्सफोलिएट भी करता है। एनी स्किन टाइप यूज़ कर सकते हैं, एनी सीजन में यूज़ कर सकते हैं। ये आपकी स्किन की जो मॉइस्चर लेवल है, ये जो स्किन की पीएच बैलेंस है, इसे बहुत ही अच्छी तरीके से मेंटेन रखता है, स्किन को बहुत अच्छी तरह से हाइड्रेट रखता है। आप अगर अप्लाई करके आप खुद ही देखोगे कि आपकी स्किन ना ब्रीथ कर रहा है। आपकी लास्ट जो मॉइस्चराइजर है मेरे पास अब वो है एज लॉक, ये O3+ की तरफ से है। आप देख ही सकते हो मैंने कितना, ये ख़त्म ही हो गया है आप बोल सकते हो, ठीक है। तो इसे मैं स्पेशली रेकमेंड करूँगी जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है, ड्राई टाइप है, नॉर्मल टू ड्राई है, इसे आप प्लीज़ एक बार यूज़ करके देखिए। ये बहुत ही अच्छा एक सनस्क्रीन है, बहुत ही अच्छा एक मॉइस्चराइज़र भी है, क्योंकि O3 के बारे में आप सबको पता है कि बहुत ही बेनिफिशियल है। तो और कुछ मॉइस्चराइजर्स मैं आपको बताऊंगी। पॉन्ड्स लाइट मॉइस्चराइज़र, जिसकी पिक मैं साइड में मेंशन करूंगी। ये moisturiser any skin type use कर सकते हैं, लाइट वेट है और हैवी नहीं है, तो इसे आप ट्राई कर सकते हैं। और आता है Lakme peach milk light moisturiser, वो भी आप ट्राई कर सकते हैं। मैं स्पेशली विंटर सीजन के लिए ये सारी मॉइस्चराइजर्स की बात कर रही हूँ। बॉडी मॉइस्चराइज़र जो है मैं सबसे ज़्यादा प्रेफर करती हूँ निविया को। Nivea जो है oil in lotion, rose and argan oil. ये जो लोशन है ये मुझे बहुत पसंद है। मैं काफ़ी सालों से निविया को ही ज़्यादा पसंद करती हूँ। अगर आती है बॉडी लोशन की बात तो मैं हमेशा निविया को ट्रस्ट करती हूँ, हमेशा निविया यूज़ करती हूँ। 7-8 घंटे तक एकदम वेल मॉइस्चराइज्ड रखता है गाइस, बहुत ही अच्छा लगता है मुझे निविया का। और स्पेशली इसका जो फ्रेगरेंस है ना, ओ my God. और अगर आप मुझे बोलोगे आप कौन सा रिकमेंड करोगे, मैं डेफिनेटली निविया को रिकमेंड करूँगी पहले ही। नेक्स्ट अगर मेरी रिकमेंडेशन आएगी तो वो है वैसलीन की। मैंने ऑलरेडी निविया एंड वैसलीन की एक कंपैरिजन वीडियो किया है मेरी चैनल पे, आप चाहे तो वो चेक कर सकते हैं। एम कैफीन की जो बॉडी बटर्स आता है तो उसे आप ट्राई कर सकते हैं, वो बहुत ही अच्छा बॉडी बटर है। मेरे पास एक बॉडी बटर है जो कि वाओ की तरफ से बनाना पल्प बॉडी बटर, तो ये भी काफ़ी अच्छी बॉडी बटर है। बॉडी बटर का एक चीज़ होता है क्या ना गाइस, अगर इसे अप्लाई करोगे संग संग आपको कुछ फील नहीं होगा, बट बहुत टाइम तक आपकी जो स्किन है मॉइस्चराइज्ड हाइड्रेटेड रहेगा। स्पेशली मैं विंटर सीजन की बात कर रही हूँ। भी सारी मॉइस्चराइजर मैंने आपको दिखाया है, सब अच्छा मॉइस्चराइजर है, इसमें कुछ बेस्ट खराब ऐसा कुछ नहीं है, सब the best moisturizers है गाइस। कौन सी मॉइस्चराइजर आपको पसंद है, कौन सी मॉइस्चराइजर आपने यूज़ किया है, डेफिनेटली मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और इसके बारे में अगर कुछ भी आपको डिटेल्स में बात करनी हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम में DM कर सकते हैं। सारी आईडी डिटेल्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन ऑलरेडी कर दिया है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो इसे एक लाइक ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि आपकी एक लाइक मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट और एनकरेज करते हैं गाइस। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय।